फ्रेंड्स, मेरा नाम अरुण और आज की इस video में लेके आया हूँ आपकी इंटरनेट स्लो चलती है या इंटरनेट आपकी नहीं चलती है और आपकी battery कंज्यूम होने लगती है, डाई होने लगती है, आपकी battery टिकाऊ नहीं देती है, battery long time नहीं चलती है, तो आपको सिंपली आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट Setting आपको बताने वाला हूँ, जो आप उसको ऑन करके आपकी दुगना इंटरनेट speed से चलने लगेगी और आपका डेटा भी चल सेव होगा और आपका battery भी लॉन्ग टाइम चलेगी। तो चलिए सबसे पहले आपको video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको Setting को वहाँ पे Setting को ओपन करना है। Setting को ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पे अबाउट का ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, M I U M I U I version आपको क्लिक करना है। इसमें सात बार आपको क्लिक करना है कंटिन्यू गाइज, ठीक है। दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। यहाँ पे सात बार करने के बाद आपको क्या होगा, you are now a developer. यहाँ डेवलपर, उसके बाद आपको क्या करना है, developer option लाने के लिए इसको सात बार आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको Setting में ही रहना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको आना है, एडिशनल Setting आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है गाइज, यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं सबसे नीचे आना है और आपको यहाँ पे developer option का आपको यहाँ पे दिख रहा है ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो सिंपली इस पे आपको की क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, इस तरह का Setting इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, पहला Setting गाइज आपको क्या करना है, आपको स्क्रॉल करते जाना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो पहला Setting में यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा यहाँ पे ऑन है। तो इससे क्या होता है गाइज, यहाँ पे ऑटोमेटिक आपके ऐप्स में कोई भी ऐप्स आपके आते हैं और ऑटोमेटिक अपडेट होने लगते हैं और आपको पता भी नहीं चलता है, ठीक है। और इस तरह से आपका डाटा पूरा लॉस में जाता है, पूरा ख़त्म होता है और आपको पता भी नहीं चलता है कि कैसे मेरा डाटा ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ऑटोमेटिक में यहाँ पे ऑन है, तो सिंपली इसको ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद इससे क्या होगा गाइज, आप जब चाहो चाहोगे यहाँ पे सिस्टम आपका सिस्टम में अपडेट जब आएगा तो आपके नोटिफिकेशन में मोबाइल में आएंगे, तो उससे आप वाईफाई कनेक्ट करके आप यहाँ से अलग से आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हो, ठीक है। पहला Setting कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है गाइस, सेकंड Setting के बारे में आपको बात करेंगे। आपको सबसे नीचे जाना है, स्क्रॉल करके जाना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको यहाँ पे देख सकते हो गाइज, आपको नीचे आना है, ठीक है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो wifi scan throw throttling throttling wifi scan throttling आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव के ऊपर में आपको दिख रहा है। यहाँ पे देख सकते हो reduce battery drain and improves network performance. यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेरा ऑफ है गाइज, यहाँ पे इसको यहाँ पे आपको ऑन करना है, ठीक है। ऑन करने से इससे क्या होगा, आपका जो बैटरी है वो कंज्यूम नहीं होगा, ड्रेन नहीं होगा, ठीक है। और आपको जो नेटवर्क है आपका इम्प्रूव्ड, बहुत ज़्यादा नेटवर्क आपको परफॉर्मेंस देगा और हाई दो गुना स्पीड से आपका फोर जी है तो फाइव जी की तरह आपका नेटवर्क चलेगा गाइस, ठीक है। आपको तीसरा सेटिंग दूसरा सेटिंग कंप्लीट हो चुका है गाइस, ठीक है। और इससे आपका बैटरी आपका कम भी नहीं होगा और फास्टली आपका नेट दुगना तिगुना से चलेगा, ठीक है। तो आपका डाटा भी सेव रहेगा और स्पीड भी आपको बढ़ेगा। तो सेकंड सेटिंग कंप्लीट हो गया गाइज। उसके बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल आना है। उसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है, करना है यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ से आपको उस सेटिंग को बता बता रहा हूँ। यहाँ पे वाईफाई देख सकते हो गाइज, यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको दिख रहा होगा वाईफाई स्कैन ट्रोलिंग के नीचे में आपको मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है always keep mobile data active active even when wifi is active for fast network switching. यहाँ पे आप देख सकते हो, इसका मतलब ये है गाइज, यहाँ पे आप डाटा ऑन किए हो और आपका वाईफाई किसी से कनेक्ट करते हो तो आपकी वाई आपकी नेट नेट जो चलेगी भाई, आपकी फाइव जी से स्पीड चलेगी, बहुत रॉकेट की तरह चलेगी आपकी एक्टिव। समझ से समझ रहे हो, दो दो आप अगर वाईफाई और आपकी नेट चलेगी, कनेक्ट रहेगी तो आपकी रॉकेट की तरह आपकी डाटा को चलेगी। और आप यहाँ से सिंपल तरीके से अपने यहाँ पे अपलोड कर सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा यहाँ पे ऑफ है, तो सिंपली इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद इससे आप कुछ भी आप अपलोड कर सकते हो, तो बहुत रॉकेट की तरह आपको अपलोड होगा और डाउनलोड भी आप यहाँ, यहाँ से आप बहुत जल्दी कर सकते हो, ठीक है। तो चौथा सेटिंग के बारे में बात करने वाला हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, क्या करना है आपको चौथा सेटिंग के बारे में बात करना करने वाला हूँ। आपको ध्यान से देखना है और वीडियो को स्किप नहीं करना है गाइस, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो आपको कंटिन्यू रहना है और वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है, तभी आपको समझ में आएगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल करते जाना है आपको developer option में, आपको लास्ट में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको स्क्रॉल करते जाना है। स्क्रॉल यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ से आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पे आपको बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, ये देख सकते हो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। इससे क्या होता है, इसके बारे में आपको जानकारी देना चाहता हूँ पहले कि इससे होता है क्या, आप कोई भी ऐप या बहुत सारे ऐप चलते हो चलाते हो, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, बहुत सारे आप ऐप चलाते हो और आपको यहाँ पे मिनिमाइज़ करते हो, तो मिनिमाइज़ करने से आपको यहाँ पे देख देखिए यहाँ पे बहुत सारे आपको यहाँ ऐप दिखेंगे। तो इस इससे में क्या होता है गाइज, इससे क्या होता है गाइज, यहाँ पे आपको बहुत सारे चार पाँच ऐप ओपन रहते हैं तो डाटा बहुत ज़्यादा खर्च होते हैं और बैटरी आपकी चलती नहीं है। इसका भी एक कारण, बहुत बड़ा कारण है गाइज, ठीक है। तो सिंपली इस पे आपको क्या करना है, बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पे आपको इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे आपको या आप एट मोस्ट वन प्रोसेस पे ओनली एक रख सकते हो। इस पे आपको सिंपली क्लिक करना है, एक पे क्लिक करना है, ताकि अब बैकग्राउंड पे आप यहाँ पे मिनिमाइज़ करते हो तो वहाँ पे सिर्फ आपको एक, एक ही एप्लीकेशन ओपन रहेगा, ठीक है। ना यूट्यूब ना फेसबुक इससे ओपन रहता है तो वीडियो और आपकी डाटा जो होती है बहुत ज़्यादा खर्च होती है और आपकी बैटरी जो होती है वो ड्रेन होती है, कंज्यूम्ड होती है, ठीक है। इसका कारण यही है। तो सिंपली चौथा सेटिंग हो गया गाइस। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपली आपको यहाँ पे Developer option पे आपको लास्ट सेटिंग और बताने वाला हूँ। लास्ट सेटिंग, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा गाइस, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से आपको लास्ट आना है show background A A A N R S, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ से इसका मतलब यह है गाइस, यहाँ पे देख सकते हो नीचे में आपको यहाँ पे लिखा हुआ है display app not responding dialog for background apps. इसका मतलब यह है गाइस, यहाँ पे आपको जो बैकग्राउंड में आपके ऐप्स रहते हैं वहाँ पे बहुत सारे ऐप्स रहते हैं और नोटिफिकेशन आते रहते हैं। इसका कारण ये है कि आपकी बैटरी को ड्रेन करता है और कंज्यूम करता है और आपकी डाटा को भी बहुत सारे नोटिफिकेशन आते रहते हैं उस ऐप से, ठीक है। तो यहाँ से आपको देख सकते हैं शो बैकग्राउंड इसका मतलब ये है ऐप जो नॉट रिस्पॉन्डिंग, इसको सिंपली आपको क्या करना है, बैकग्राउंड ऐप को यहाँ पे सिंपली आपको ऑन कर देना है। ऑन करने से आपको यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आते हैं अदर ऐप से वो आना बंद हो जाएगा। तो आई होप वीडियो को अच्छा लगे तो होगा, फास्ट भी नेट चलेगा और आपकी बैटरी भी सेव रहेगी, ठीक है। लॉन्ग टाइम तक बैटरी आपकी चलेगी। तो वीडियो पसंद आया होगा करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।